Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए लेकर आई हूं class 12th की बुक vitan bhag 2 का तृतीय अध्याय ये अतीत के दबे पांव। ये लिखा है पाठ ओम थानवी जी ने। इस पाठ में हम देखेंगे मोहनजोदाड़ो, मोहनजोदाड़ो सभ्यता का कैसे पता चला खुदाई में, कैसे कैसे वहां पर सब चीजें बनी हुई हैं, कैसे घर बने हैं, कैसे वहां पे पूरी सभ्यता का डेवलपमेंट हुआ, सब कुछ चीजें हम वो देखेंगे। साथ ही ये सभ्यता कितनी विस्तृत थी ये भी हमें इसके जरिए पता चलेगा। चलिए देखते हैं, पढ़ना शुरू करते हैं ये पाठ हम। लेखक कहता है कि हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो दोनों स्थान अभी तक दुनिया के सबसे पुराने नियोजित शहर माने जाते हैं। मोहनजोदाड़ो ताम्रकाल के शहरों में सबसे बड़ा है। यहाँ खुदाई में बड़ी तादाद में इमारतें, सड़कें, धातु पत्थर की मूर्तियों, चाक पर बने चित्र, भौंडे, मुहरे, साजो सामान, खिलौने आदि मिले हैं। तो लेखक का मानना है कि अभी तक मिली जितनी भी सभ्यताएं हैं सबसे सुनियोजित व्यवस्था, सुव्यवस्थित व्यवस्था थी। तो इस व्यवस्था में हमें क्या-क्या चीजें मिली हैं सभी हमने बताया कि कितनी सुंदर सुंदर सारी चीजें इसमें मिली हैं, इमारतें हैं, सब कुछ हमने यहाँ पर मिला है। हड़प्पा के ज्यादातर साक्ष्य रेल लाइन बिछने के दौरान विकास की भेंट चढ़ गए। मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा पास ही पास मिले हैं, लेकिन हड़प्पा में एक रेलवे लाइन बिछी जिसके जरिए वहां के जितने साक्ष्य थे वो सारे मिट गए, उनको संजोया नहीं जा सका। जो मोहनजोदाड़ो को सभ्यता का केंद्र माना जाता है। ये 200 हेक्टेयर क्षेत्र में फैला था तथा इसकी आबादी लगभग 85,000 थी। तो ये जो मिली है ये बहुत बड़ी सभ्यता है, ये 200 हेक्टेयर में फैली है, मतलब काफी बड़ी है। और इसकी जनसंख्या कितनी मानी जा रही है, 85,000 लोग इस शहर में मोहनजोदाड़ो में रहते थे। यह नगर छोटे मोटे टीलों पर आबाद था तथा ये प्राकृतिक नहीं था, मतलब इसे बनाया गया था, प्राकृतिक तौर पे नहीं था। छोटे मोटे टीले थे, मतलब छोटा टीला है उसके ऊपर बने हैं, फिर नीचे है, फिर टीला है बने, इस तरीके के टीलों पर वो पूरा शहर बना हुआ था। कच्ची पक्की ईंटों से धरती की सतह को ऊंचा बनाया गया था। जो ईंटें थी सतह को ऊंचा बनाया गया था ताकि वहां पे कोई चीजें ठीक से स्टेब्लिश की जा सके। इस शहर की सड़कों व गलियों में अब भी घूमा जा सकता है। यहाँ का सामान अजायब घरों की शोभा बढ़ा रहा है, परंतु शहर वही है। इस शहर की गलियों, मकान, चबूतरे, खिड़की, रसोई, सड़कें आदि सुंदर नगर नियोजन की कहानी कहते हैं। मतलब ये इतना बढ़िया बना है भाई, खुदाई के बाद पूरा उसको उकेरा गया है, तो इसकी सड़कें अभी भी बनी है, आप उन पे अभी भी चल सकते हैं।
पूरी तरीके से पत्थर बिछे हुए हैं, सब कुछ है, आप उन पे चल सकते हैं। यहाँ पर खुदाई में जो सामान मिले, बर्तन है, साज सज्जा का सामान है, मूर्तियां हैं, जो कुछ भी हैं, उन्हें म्यूजियम में रख दिया गया। लेकिन यहाँ के खिड़की, दरवाजे, मकान, रसोई घर, स्नान घर, ये सब तो यही है। आप वहां पे जाके देख सकते हैं कि कितने सुनियोजित यानी कि प्लानिंग के साथ ये पूरा शहर बसाया गया था। शहर के सबसे ऊंचे चबूतरे पर एक बड़ा बौद्ध स्तूप है, यानी कि जो सबसे बड़ा ऊंचा चबूतरा है, भाई हमने बताया ना बहुत बड़े टीलों पे बना है, तो सबसे ऊंचे टीले पर एक बौद्ध स्तूप है, परंतु यह मोहनजोदाड़ो सभ्यता के जीर्ण शीर्ण टीलों पर बना हुआ है। मतलब अब टूट फूट गए हैं, तो जो बना है वो अब बहुत ही टूटी फूटी हालात में है। 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी ने इस स्तूप की खोज की थी। अब देखिए ध्यान रखिएगा, 1922 में राखल दास बनर्जी ने इस स्तूप का पता लगाया था। जब स्तूप का पता लगाया तो भाई आसपास की जब खुदाई हुई तो ये पूरी सभ्यता निकलकर बाहर आ गई थी। खोज की तो उन्हें यहाँ ईसा पूर्व के निशान मिले। तत्कालीन भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने के महानिदेशक जॉन मार्शल के निर्देश पर खुदाई का व्यापक अभियान शुरू हुआ और भारत दुनिया की प्राचीन लेखक सबसे पहले इसी स्तूप पर पहुंचा। इसे नागर भारत का सबसे पुराना लैंडस्केप कहा जाता है। मतलब जब उस बौद्ध स्तूप के बारे में पता चला तो जो पुरातत्व विभाग के महानिदेशक थे आपके जॉन मार्शल, उन्होंने आसपास की खुदाई का निर्देश दिया और जब खुदाई करी तो सबसे पुरानी नागर व्यवस्था, नागर व्यवस्था मतलब नगर, व्यवस्थित नगर की खोज हुई। सबसे पुरानी नगर व्यवस्था अभी तक मिली, सबसे पुरानी नगर व्यवस्था है वो। स्तूप वाले हिस्से को गढ़ कहा गया। अब भाई पहले क्या था तो किसी को नहीं पता, सबने अपने मतलब जो पुरातत्व विभाग थे उन्होंने अलग अलग जगहों के नाम रखे। तो ये मोहनजोदाड़ो में क्या कहा जाता था उस समय जब ये सभ्यता थी तो नहीं पता, लेकिन जिन्होंने खुदाई करी उन्होंने इन नामों को रखा। तो जो सबसे बड़ा टीला था जहां बौद्ध स्तूप था उसको गढ़ कहा गया। दुनिया भर की प्रसिद्ध इमारतों इमारतों के खंडर चबूतरे के पश्चिम में हैं, मतलब जितने भी हैं वो सभी पश्चिम में आते हैं। इनमें प्रशासनिक इमारतें, सभा भवन, ज्ञानशाला और कोठार हैं। तो जो सभी पश्चिम की तरफ आ रहे हैं उसमें क्या क्या है, प्रशासनिक मतलब सरकार से रिलेटेड जितनी इमारतें हैं वो है। सभा भवन जहां पे मीटिंग ऑर्गेनाइज करी जाती है वो, ज्ञानशालाएं जैसे यूनिवर्सिटी या स्कूल्स हैं वो, और कोठार मतलब बड़ी बड़ी कोठरियां या भवन जो होते हैं वो। केवल अनुष्ठानिक महाकुंड अपने मूल स्वरूप में बचा है, शेष इमारतें उजड़ चुकी हैं। तो वहां पर अब क्या है, जो सही तरीके से बचा हुआ है वो है हमारा महाकुंड। अनुष्ठान जैसे होते हैं ना, वहां पे बड़े-बड़े अनुष्ठान करने के लिए बड़ी-बड़ी जगहें बनाई जाती हैं, कुंड बनाए जाते हैं हवन वगैरह करने के लिए, वो एक बचा है और बाकी सभी इमारतें लगभग टूट चुकी हैं।
मोहनजोदाड़ो का नगर नियोजन बेमिसाल है, मतलब जो नगर बनाया गया है वो बहुत ही बेमिसाल प्लानिंग के साथ बनाया गया है। अधिकांश सड़कें सीधी हैं या आड़ी हैं, या तो सीधी चल रही हैं या ऐसे करके आड़ी जाती, टेढ़ी नहीं जा, आड़ी जा रही हैं। इन्हें वास्तुकार ग्रिड प्लान कहते हैं, मतलब इसको ग्रिड प्लान। जैसे अभी अगर समय में देखा जाए तो व्यवस्थित शहर हमारे क्या हैं, आपके चंडीगढ़ है, ये व्यवस्थित शहरों में नियोजित प्लानिंग करके पूरे शहर को बसाया गया है। तो इसको क्या बोलते हैं, ग्रिड प्लान कराना, कि यहाँ पर ये चीज होगी, इसकी निकासी ऐसी होगी। तो ये अभी समय के जो वास्तुकार है इसको बोलते हैं ग्रिड प्लान करना। आजकल के सेक्टर नुमा कॉलोनियों से हमें आड़ा सीधा नियोजन मिलता है। तो जिस सेक्टर में कभी यहाँ जा रहे हैं कभी वहां रास्ता निकाल दिया तो वहां पे नियोजन नहीं मिलता आजकल की जो सेक्टर कॉलोनीज होती हैं, परंतु वह रहन सहन को नीरस बनाता है। और ब्राजी, ब्रासीजिया, चंडीगढ़ और इस्लामाबाद ग्रिड शैली के शहर हैं। तो अब क्या होता है, देखिए यहाँ पर बताया ना, ब्राजीसिया, चंडीगढ़ और इस्लामाबाद ये प्लान्ड शहर हैं, इनको प्लान करके बसाया गया, मतलब प्लानिंग कर की गई है कि यहाँ पे ये चीज बनेगी, कैसे चीजें बनेंगी, क्या होंगी, कितने घर होंगे, ये सभी हमारे प्लान शहर के अंतर्गत आते हैं। परंतु इनमें स्वयं विक-, विकसने की क्षमता नहीं होती और ऐसे घर जो शहर जो प्लान करके बनाए जाते हैं ये अपने आप डेवलप नहीं कर सकते हैं। इनको जब तक हम प्लान नहीं करेंगे तब तक इसमें डेवलपमेंट नहीं हो सकता है। चबूतरे के गढ़ और ठीक सामने उच्च वर्ग की बस्ती है, यानी चबूतरे पे जो गढ़ है जो वहां बौद्ध उसके ठीक सामने क्या है, उच्च वर्गों की बस्ती। वर्ग होते हैं ना, उच्च वर्ग, मध्यम वर्ग, निम्न वर्ग, तो उस गढ़ के सबसे आगे उच्च वर्ग के लोगों के रहने की जगह है। उसके पीछे पांच किलोमीटर दूर सिंधु नदी बहती है। गढ़ है, गढ़ के इधर उच्च लोग हैं और उसके पीछे पांच किलोमीटर जाएंगे तो सिंधु नदी बहती है। दक्षिण में टूटे घर कामगारों के हैं और दक्षिण साइड में अगर देखा जाएगा तो क्या हो, जो कामगार हैं, काम करने वाले लोग होते हैं, जो शिल्पकार लोग होते हैं, उनके घर हैं, अब वो टूट फूट चुके हैं। लेखक प्रश्न करता है कि निम्न वर्ग का अस्तित्व था या नहीं, शायद उनके घर कमजोर रहे जो समय के अनुसार नष्ट हो गए। तो उन्होंने बोला शायद कामगार जो है उनके घर कमजोर होंगे, अच्छे तरीके से बने नहीं इसलिए वो नष्ट हो गए। टीले के पास महाकुंड है, जो टीला बना है यानी बौद्ध स्तूप है, उसी के पास में एक महाकुंड है। इसका नाम दैव मार्ग रखा गया। उसका नाम क्या रखा गया, दैव मार्ग। यह सामूहिक स्नान के काम आता है, यानी लोग सामूहिक रूप से स्नान करते होंगे। यह 40 फुट 25 फुट चौड़ा, यानी 40 फुट बाई 25 फुट चौड़ा है और 7 फुट गहरा है ये कुंड। वहां पे पानी जहां भरा जाता था, लोग सामूहिक रूप से स्नान करते थे। इसके उत्तर व दक्षिण से सीढ़ियां उतरती हैं। इसके तीन तरफ साधुओं के कक्ष हैं, तो उत्तर में दो पंक्ति में 8 स्नानघर हैं।
अब उसी स्नानागार में सीढ़ियां उतरती हैं, पास में ही साधुओं के कमरे हैं और आगे चलेंगे तो और आगे स्नान घर आपको और भी मिलते हैं छोटे-छोटे। इनमें किसी का दरवाजा दूसरे के सामने नहीं खुलता, मतलब एक दरवाजा दूसरे के सामने नहीं खुलता। कितना प्लानिंग अच्छा है कि एक के सामने एक इधर दरवाजा तो दूसरे का इधर दरवाजा है, इस तरीके से। इस कुंड का निर्माण पक्की ईंटों से किया गया है, मतलब ईंटें जो हैं वो बहुत ही पक्की हैं। पानी का रिसाव रोकने तथा गंदे पानी से बचाव के लिए कुंड के तल पर दीवारों पर चूने व चिरोड़ी के गाड़े का प्रयोग किया गया है। पानी के लिए एक तरफ कुआं है। अब उसमें गंदा पानी नहीं आ जाए, सफाई होती रहे, तो उसकी जो चिनाई है वो चिरोड़ी से की गई है। चूना और चिरोड़ी बहुत ही कॉम्पैक्ट होता है, सीमेंट से भी ज़्यादा मजबूत होता है, उससे उसकी चिनाई की गई है। और उसमें पानी आने के लिए उस कुंड के पास में एक कुआं है, कुंड में पानी भी तो भरा जाएगा, तो उसके लिए कुंड के एक तरफ कुआं भी है। कुंड से पानी को बाहर बहाने के लिए नालियां हैं। अब कुंड का पानी जो भरेगा उसे बाहर करने के लिए उसमें नालियां भी बनाई गई हैं। ये पक्की पक्की ईंटों से बनी है तथा ईंटों से ढकी हैं। जल निकासी का ऐसा सुव्यवस्थित बंदोबस्त इससे पहले के इतिहास में नहीं मिलता। कुंड के दूसरी तरफ विशाल कोठार है, शायद यहाँ कर के रूप में हासिल अनाज जमा किया जाता था। तो पानी की निकासी के लिए जो नालियां बनी है वो पक्की ईंटों से बनी है और ऊपर से ढकी है। ऐसी सुनियोजित व्यवस्था इससे पहले कभी नहीं देखी गई। साथ ही यहाँ पर उसके बगल में एक कोठार है, मतलब बहुत बड़ी कोठरी है। उस कोठरी में जो कर के रूप में जो अनाज लिया जाता था शायद उसको रखा जाता था, ये सोचा गया है, अभी कुछ पक्का नहीं है लेकिन ऐसा हुआ जाता होगा। यहाँ नौ नौ चौकियों की तीन कतारें हैं और इसी के पास में क्या है, नौ नौ चौकियां हैं, यानी कि छोटी छोटी जो है घर टाइप के बने, कमरे टाइप के बने। तथा उत्तर की एक गली में बैलगाड़ियों के प्रयोग के साक्ष्य मिलते हैं और उत्तर की एक गली में बैलगाड़ी के आने जाने के निशान, बैलगाड़ी चलती है ना तो घिसाव होता है ना पत्थरों पे, तो वो घिसाव मिला है जिससे ये पता चलता है कि यहाँ पे बैलगाड़ियां चलती थी। जो माल की ढुलाई करती होंगी। सिंधु घाटी ये काल में व्यापार के साथ उन्नत खेती भी होती थी। अब ये साक्ष्य मिले हैं कि उस समय खेती बहुत अच्छी होती थी। अब इसे खेतीहर या पशुपालक सभ्यता माना जाता है। जब ये साक्ष्य मिले तो ये हुआ कि ये सभ्यता खेतीहर थी और पशुपालक थी, मतलब खेती भी की जाती थी और पशु भी पाले जाते थे। पत्थर व तांबे की बहुतायत थी। यहाँ पर तांबा और पत्थर का बहुत ही मात्रा में उपयोग किया जाता था, परंतु लोहा नहीं मिला। तांबा मिला है, पत्थर मिला है, मगर लोहा कहीं पर भी नहीं मिला है। पत्थर सिंध से तथा तांबा राजस्थान से मिलता है। जो मिला है, जो वहां पे पत्थर मिला है और जो तांबा मिला है, जब उसका मिलान किया गया तो पत्थर जो है वो सिंध से आया था, जो इस समय पाकिस्तान में है, और तांबा कहाँ से आया? तांबा राजस्थान से मिलता है। राजस्थान से जो तांबा निकाला जाता है उसके ये जो आपके गुणधर्म होते हैं उनसे मैच करता है।
इनके उपकरण खेती बाड़ी में प्रयोग किए जाते थे, यानी कि जो उपकरण मिले हैं वो खेती बाड़ी में प्रयोग करने लायक मिले। कपास, गेहूं, जौ, सरसों व चने की उपज के सबूत मिले हैं, जो रूप में मिले हैं उसमें ये ये खेती के सबूत मिलते हैं कि ये ये चीजें उगाई जाती थी। यही कपास, बेर, खजूर, खरबूजे, अंगूर, ज्वार, बाजरा और रागी की खेती भी होती थी। यहां से मिला सूती कपड़ा दुनिया के सबसे पुराने नमूनों में से एक है और यहाँ पर जो कपड़ा मिला है खुदाई के दौरान वो सबसे पुराने कपड़े के रूप में अभी तक का नमूना, अभी तक जितने भी कपड़े मिले इससे पुराना कोई कपड़ा नहीं, ये सबसे पुराना कपड़ा है सूती। दूसरा सूती कपड़ा 3000 ईसा पूर्व का है जो जॉर्डन से मिला है और दूसरा जो मिला है सिंधु घाटी सभ्यता नंबर वन पे है, जो सेकंड नंबर पे जो टुकड़ा मिला है वो कहां पर मिला है, वो जॉर्डन में मिला है सूता, सूती कपड़ा, जो करीबन 3000 ईसा पूर्व से माना जाता है। मोहनजोदाड़ो में रंगाई भी होती थी, मतलब कपड़ों को रंगा भी जाता था। ऊन व लिनन का आयात सुमेर से होता था। अब ये बताया गया वहां पर जितने भी सबूत मिल रहे हैं उसके हिसाब से इन लोगों ने अंदाजा लगाया कि वहां पे लिनन और ऊन जो है सुमेर से लाया जाता था। महाकुंड के उत्तर पूर्वी में लंबी इमारत के अवशेष मिले हैं। इनके बीच में खुला बड़ा दालान है तथा तीन तरफ बरामदे हैं। इसे कॉलेज ऑफ प्रीस्ट माना जाता है। तो एक बहुत बड़ा जो है कक्ष मिला है जिसे कॉल क्या कहते हैं, कॉलेज ऑफ प्रीस्ट माना जाता है कि वहां पे बड़े-बड़े लोग जो हैं, जो महात्मा लोग हैं, वो प्रेयर किया करते होंगे। दक्षिण से 20 खंभों वाला एक हॉल मिला है। दक्षिण की तरफ एक हॉल मिला है जिसमें 20 खंभों के अवशेष हैं, जो शायद राज्य सचिवालय, सभा भवन या सामुदायिक केंद्र रहा होगा, मतलब जहां पे प्रशासनिक कार्य बहुत बड़ी मात्रा में होता होगा। गढ़ की चार दीवारी के बाहर नीचा नागर है। जब वो गढ़, गढ़ मतलब आप गढ़ हमने क्या बताया था, वो जो बौद्ध धर्म का जो टीला था जहां पर बौद्ध स्तूप था उसको गढ़ कहा गया था। जब उसकी से नीचे उतरते हैं तो उसके आसपास दीवार बनी हुई है, तो उस दीवारी के बाहर क्या है, नीचा नागर। नीचा नागर मतलब वहां पे नीचे नीचे घर बने हुए हैं। खुदाई की प्रक्रिया में टीलों का आकार घट गया है। जब खुदाई की जा रही थी इन टीलों के आकार थोड़े थोड़े से, भाई खुदाई में होता है ना थोड़ा सा तो हार्म होता है, तो थोड़े से वो घट गए। पूर्व की बस्ती रईसों की बस्ती है, इसमें बड़े घर, चौड़ी सड़कें तथा ज्यादा कुएं मिले। पूर्व की तरफ रईसों की वहां पे ज्यादा अच्छी चीजें मिली हैं। मोहनजोदाड़ो के सभी खंडरों की खुदाई करने वाले पुरातत्व वेदताओं का संक्षिप्त नाम डीके रखा गया था। तो वहां पर जितने लोग खुदाई कर रहे थे पुरातत्ववेत्ता, उन सभी को क्या नाम दिया गया था, डीके नाम दिया गया था। डीके क्षेत्र दोनों बस्तियों में सबसे महत्वपूर्ण है। शहर की मुख्य सड़क यहीं पर है। कहां पर है? मुख्य सड़क डी, डीके पर ही है। ये बहुत लंबी सड़क है तथा 33 फुट चौड़ी है। अब बताइए कितनी लंबी है और 33 फुट चौड़ी, इतनी चौड़ी सड़क है।
इस पर एक साथ दो बैलगाड़ियां आ जा सकती हैं, मतलब एक ऐसे और एक ऐसे, इतनी चौड़ी है, इतनी चौड़ी सड़कें बनाई गई हैं। यह सड़क बाजार तक पहुंचती है। सड़क के दोनों ओर घर हैं। सड़क की तरफ सड़क की तरफ कोई दरवाजा नहीं है। काबूजिए की ने भी चंडीगढ़ में इसी शैली का प्रयोग किया था। सड़क के दोनों तरफ ढकी हुई नालियां हैं। तो अब यहाँ पर क्या बताया गया, जो जो आपको सबसे चौड़ी सड़क मिली उसके दोनों तरफ मकान है, लेकिन उन मकान के दरवाजे कभी भी सड़क की तरफ नहीं खुलते। यही शैली जो है चंडीगढ़ में भी अपनाई गई है। चंडीगढ़ में जो तरीके से अपनाया गया उसमें भी दरवाजे सड़कों की तरफ नहीं खुलते हैं। हर घर में एक स्नान घर है, जितने भी घर हैं सब में एक स्नान स्नान घर मतलब बाथरूम है। और नालियों नालियां घर का पानी हौदी तक ले जाती हैं, और घर का जितना पानी है एक बड़ा सा हौदी है वहां पे जाता है। अब हौदियों से पानी बाहर जाने के लिए भी नालियों का प्रबंध है, तथा फिर ये नालियों के जाकर जुड़ जाती हैं। फिर हौदियां, हौदी कहाँ जाती है, फिर नालियों से जुड़ती है। ज्यादातर नालियां ढकी हुई हैं। बस्ती के अधिकतर सड़कें 9 से 12 फुट तक चौड़ी हैं। बस्ती के कुएं पकी हुई एक आकार की ईंटों से बने हैं। वहीं लगभग 700 कुएं पाए गए हैं, जिसे जल संस्कृति भी कहा जा सकता है। तो जितनी भी नालियां मिली हैं वो सभी ढकी हुई हैं। आप ज्यादातर जितनी नालियां मिली हैं वो सब ऊपर से ढकी, ओपन नालियां कहीं नहीं है। करीबन 700 कुएं मिले हैं, 700 कुएं इस पूरी सभ्यता के अंतर्गत मिले हैं, जो ये बताते हैं कि ये एक जल संस्कृति थी, यहाँ पे पानी की कोई कमी नहीं थी। डीकेजी हल्के के घरों की दीवारें ऊंची और मोटी हैं। अब हर जगह पे जैसे जो पुरातत्व ने खोदे तो वहां पे क्या नाम रखा है, ये डीके रखा, DK A, DK B, DK G, तो उसी तरीके हर जगह का नाम रखा गया। तो वही इन्होंने क्या बताया, डीकेजी। अब डीकेजी एक जगह जहां पर खुदाई का मार्क किया गया वहां पर क्या थे, हल्के के घर की दीवारें ऊंची और मीठी मोटी हैं, मतलब दीवारें जो क्या है ऊंची ऊंची और मोटी मोटी बनी हैं। यहाँ शायद दो मंजिला मकान भी होंगे। अब मोटी है इसका ये अंदाजा लगाया जा रहा है, शायद इसलिए लगाया गया कि इसके ऊपर एक और मंजिल होगी। सभी पकी हुई ईंटों से बने थे तथा ईंट भी एक ही आकार की है, मतलब सब ईंटों से बने हैं और ईंटों का अनुपात एक ही है, एक बाय दो बाय चार, इस तरीके से अनुपात है। यहाँ घरों में केवल प्रवेश द्वार है, खिड़कियां नहीं है। यहाँ पे एंट्रेंस के लिए एक है लेकिन खिड़कियां एक भी नहीं है। बड़े घरों के भीतर आंगन के चारों तरफ बने कमरों में खिड़कियां हैं, मतलब घर के बाहर नहीं है लेकिन जो आंगन का आंगन है, अगर आंगन के चारों तरफ जो कमरे बने हैं उनकी खिड़कियां आंगन में खुल रही हैं, मगर घर की कोई भी खिड़की घर के बाहर नहीं खुलती, आंगन में खुलती है लेकिन घर के बाहर कोई भी खिड़की नहीं खुलती है। सभी घर एक कतार में है तथा अधिकतर का आकार 30 गुना 30 फुट है। ठीक है, क्या दिया है, 30 गुना 30 फुट, यानी 30 बाय 30 के घर बने हुए हैं सारे, 30 बाय 30 फीट के घर बने हुए हैं और सभी का आकार लगभग सेम है।
कुछ इन इनसे काफी बड़े भी हैं, कुछ मकान क्या है इनसे बड़े भी मिले हैं। सबकी वास्तुशैली भी एक जैसी लगती है। डीके बी सौ हल्के से एक घर में दाढ़ी वाले याजक नरेश की मूर्ति मिली है। सभी घर एक जैसे लगते हैं क्योंकि एक ही शैली से बनाए गए हैं। अब क्या है, डीके बी में एक जो घर है उनमें एक दाढ़ी वाले आदमी की मूर्ति मिली है। एच आर हल्के, अब एच आर हल्के जो जगह है वहां बड़े घर के कुछ कंकाल मिले हैं। बड़े बड़े घर के जो होते हैं उनके कंकाल मिले, मतलब जीर्ण शीर्ण अवस्था में वो घर मिले हैं। प्रसिद्ध नर्तकी सिरूप भी इसी हल्के के छोटे से घर में मिली। तो एक बहुत ही प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति मिली जिसका नाम रखा गया शिरूप, वो इन्हीं मकानों में से मिली थी। यहीं पर एक बड़ा घर है जिसे उपासना केंद्र समझा जाता है। इसी के पास में एक बहुत बड़ा घर है जिसे ये समझा जाता है कि यहाँ पर मेडिटेशन किया जाता होगा। गढ़ी के पीछे बीएस हिस्से में रंगरेज का कारखाना है और जो ये उपासना केंद्र है इसके पीछे हिस्से में रंगाई के अवशेष मिले कि यहाँ पर रंगाई पुताई होती है, कपड़ों की जो रंगाई होती है वो हुआ करती थी। यहाँ जमीन की ईंटों के गोल गड्ढे उभरे हुए हैं, मतलब जमीन में गोल गोल गड्ढे बने हुए हैं, वहां पर रंग घोला जाता है ना, कपड़े डुबोते होंगे तो वो गोल गोल गड्ढे उनको वहां पर मिले हैं। यहाँ दो कतारों में सोलह छोटे एक मंजिल मकान है, सब में दो दो कमरे हैं। ये कर्मचारियों या कामगारों के घर रहे होंगे। यहाँ पे दो पंक्तियों में मकान मिले हैं, जो ये सोचा जा रहा है कि जो यहाँ पे काम करते होंगे उनके घर होंगे। मोहनजोदाड़ो के में कुओं को छोड़कर अन्य सभी वस्तुएं चौकोर या आयताकार हैं, मतलब वहां पे कुएं सिर्फ गोल हैं और बाकी सभी चीजें स्क्वायर या रेक्टेंगल में बनी हुई हैं। लेखक बड़े घरों में भी छोटे कमरे देखकर हैरान है। बड़े बड़े जो घर हैं उनमें भी छोटे छोटे कमरे बने। इसका कारण आबादी बढ़ना या निचली मंजिलों पर नौकरों का निवास हो सकता है। अभी एज्यूम किया जा रहा है शायद इसका कारण ये होगा कि बहुत सारे लोग, आबादी बढ़ रही थी इसलिए इन छोटे कमरों का निर्माण किया गया, या इन छोटे कमरों में नौकर रहा करते होंगे। सीढ़ियों शायद लकड़ी की रही होंगी, ऊपरी मंजिल पर लकड़ी की साज सज्जा की जाती होगी। तो उन्होंने बोला शायद यहाँ पर सीढ़ियां जो हैं वो शायद लकड़ी की रही होंगी, क्योंकि सीढ़ियां कहीं पर भी नहीं मिली हैं। अधिकतर घरों में खिड़कियों या दरवाजों पर छज्जों के चिन्ह नहीं हैं, यानी कि वहां पर छज्जे नहीं होते थे, सपाट है, मतलब जैसे होता है ना दर, ऊपर है तो खिड़कियों के बाहर थोड़ी सी जगह निकाल दी कि वहां पे निकल के खड़े हो जाए, बालकनी टाइप की, ऐसे कोई भी अवशेष वहां पर नहीं मिले। सिंपल वहां पर खिड़कियां हैं बस। गर्म क्षेत्र में ये चीजें आम होती हैं, मतलब जहां पे गर्मी पड़ती हो वहां पे छज्जों का होना आम होता है, लेकिन ऐसा यहाँ पर नहीं मिला। इसका तात्पर्य यह है कि हाथी, शेर, गैंडा आदि जीवों की तस्वीरों से लगता है कि यहाँ जंगल थे तथा अच्छी खेती से सिंचाई की जाती थी। यहाँ पर हाथी, शेर, गैंडा की तस्वीरें मिली हैं जिससे लगता है कि यहाँ पर जंगल था और खेती बहुत अच्छी की जाती होगी। अभी वहाँ मौसम गर्म है, लेकिन उस समय वहां पर मौसम गर्म नहीं हुआ करता था।
इस क्षेत्र में नहर के प्रमाण नहीं मिलते, यहाँ पे मतलब नहर नहीं है। सिंधु घाटी, वो सिंधु नदी बहती थी पांच किलोमीटर दूर, वो वो तो है अभी भी बहती है, लेकिन उससे मिलती जुलती कोई नहर नहीं मिली है। इसका मतलब यह निकलता है कि कुओं के अत्यधिक इस्तेमाल से भूतल जल भी नीचे चला गया और बस्ती उजड़ गई। अब बस्ती उजड़ी कैसी, तो उससे ये लगाया जा रहा है कि भाई नहर नहीं थी, तो कुएं करीबन 700 कुएं मिले, तो इनका उपयोग भाई आबादी भी जो बहुत ज्यादा थी, कुओं का ज्यादा इस्तेमाल खेती के लिए भी पानी उसी से इस्तेमाल होता था। तो इससे क्या हुआ कि बहुत ज्यादा पानी लेने से जो भूजल था, मतलब वाटर लेवल जो रहता है पानी धरती के नीचे, वो काफी नीचे चला गया। इस कारण ये सभ्यता उजड़ गई। लेकिन घर एक नक्शा ही नहीं होता, हर घर का संस्कार में आकार होता है। लेखक का यहाँ राजस्थान, सिंधु, गुजरात के याद आ गए। तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि हर घर जो होता है वो सिर्फ एक नक्शा नहीं होता, यहाँ पर उनके अंदर कोई ना कोई संस्कार होता है। जब ये यहाँ पर ये घर पे आए, यहाँ पर देखा लेखक ने, तो ये जाना कि ये बहुत हद तक गुजरात और राजस्थान से मिलता हुआ एरिया टाइप का लगता है। यहाँ ज्वार की खेती हजारों साल से होती है। मोहनजोदाड़ो के घरों में टहलते हुए उसे जैसलमेर के गांव कुलधारा याद आई। अब जब लेखक वहां पर शहरों की गलियों में घूम रहे थे तो उन्हें जैसलमेर की गलियों की याद आ गई। जैसलमेर का एक गांव है कुलधारा, जिसे लगा कि वो उन्हीं गलियों में घूम रहे हैं। यह पीले पत्थर के घरों वाला एक खूबसूरत गांव है। यहाँ घर है परंतु लोग नहीं है। तो ये कुलधारा जो है वो गांव वो पीले पत्थरों का बना है, लेकिन जिस शहर में ये घूम रहे हैं अर्थात मोहनजोदाड़ो में जहां घूम रहे हैं वहां घर तो हैं पर लोग नहीं रहते। डेढ़ सौ साल पहले राजा से तकरार पर स्वामिनी गांव का हर सदस्य अपना घर छोड़कर चला गया। घर खंडर हो गए पर ढहे नहीं, लोग निकल गए, वक्त वहीं रह गया। तो अब ये कुलधारा गांव के बारे में क्या बता रहे हैं कि वहां का जो राजा था उसकी तकरार उसकी स्वामिनी से हो गई, मतलब उसकी पत्नी से हो गई। तो क्या हुआ, जितने लोग थे वो घर छोड़ के चले गए, वो वहां से लोग तो चले गए मगर घर के अवशेष वही हैं, खंडर सा बन चुका है अब वो घर। जॉन मार्शल ने मोहनजोदाड़ो पर तीन खंडों में एक विशाल ग्रंथ छपवाया, जो वहां के पुरातत्व में मुख्य पुरातत्ववेत्ता थे, महानिदेशक, उन्होंने इसकी खुदाई पर तीन ग्रंथों की छपवाई करवाई। उसमें खुदाई में मिली ठोस पहियों वाली मिट्टी की गाड़ी के चित्र के साथ सिंध के वर्तमान बैलगाड़ी के चित्र प्रकाशित हैं। तो उसमें क्या है, जो पुराने अवशेष मिले हैं वो उसमें और प्रेजेंट सिंध में जो बैलगाड़ी है उसके उसके चित्र वहां पर छपे हैं। दोनों में से कमानी या आरे वाले पहिए का प्रयोग हुआ है और दोनों ही आप देखेंगे जो पहले खुदाई में मिले हैं वो और जो प्रेजेंट में है उसमें आरे कमानीदार वाले पहियों का इस्तेमाल किया गया है।
अब उन पहियों की जगह जीप के उतरन पहिए लगते हैं। हवाई जहाज के उतरन पहिए बाजार में आने से के बाद ऊंट की गाड़ी का आविष्कार हो गया। पहले तो वही पहिए लगते थे सिंध में, लेकिन अब क्या हुआ है, अब वहां पर मोटर गाड़ी के पहिए उसमें लगाए लगे और जब हवाई जहाज के पहिए आ गए तो ऊंट गाड़ी की का आविष्कार हो गया। मेजबान ने अजायब घर के बारे में बताया, जो इनको वहां पे लेके गए थे उन्होंने वहां के म्यूजियम के बारे में बताया। यह अजायब घर छोटा है तथा सामान भी ज्यादा नहीं है। जो म्यूजियम के बारे में जहां है वहां पर ज्यादा सामान नहीं है और छोटा सा म्यूजियम है। अधिकतर चीजें कराची, लाहौर, दिल्ली या लंदन की हैं। मोहनजोदाड़ो से ही पचास हजार से ज्यादा चीजें मिली हैं। तो ज्यादातर चीजें बाहर की हैं, लेकिन पचास हजार चीजें मोहनजोदाड़ो की भी वहां रखी। यहाँ पर काला पड़ गया गेहूं, तांबे व कांसे के बर्तन। अब क्या क्या रखा म्यूजियम में ये देखिए क्या है। काला पड़ गया गेहूं, तांबे व कांसे के बर्तन, मुहरे, वाद, चाक व बने पर विशाल मृद भाण, चौपड़ की गोटियां, दिए, माप तौल के पत्थर, तांबे के आईने, मिट्टी की बैलगाड़ी, दो पाटन वाली चक्की, कंघी, पत्थर के औजार, सोने के गहने आदि थे। ये सब जो मिले हैं ये सभी म्यूजियम में रखे हुए हैं। इस अजायब घर में औजार तो हैं परंतु हथियार नहीं है। आप यहाँ देखेंगे कि जो चीजें हम औजार के रूप में, जैसे फावड़ा है, कुल्हाड़ी है, हथौड़ी है, ये सब चीजें मिलेंगी, लेकिन एक भी हथियार नहीं मिलेगा, जैसे तलवार, धनुष बाण, भाला, ये सब कहीं नहीं मिलता। पूरी सिंधु सभ्यता में कहीं हथियार नहीं मिलते। पूरी सिंधु घाटी सभ्यता में कहीं पर भी किसी तरीके का कोई हथियार नहीं मिला है। विद्वान निष्कर्ष निकालते हैं यहाँ अनुशासन ताकत के बल पर नहीं था, मतलब यहाँ पर ताकत नहीं दिखाई जाती थी, इसलिए यहाँ पर कोई हथियार नहीं था। यहाँ पे शासन सम्मति के साथ चलता था। शायद सैन्य संता भी ना रही हो, मतलब शायद यहाँ पर सैनिक ही ना रहे हों। दूसरे यहाँ प्रभुत्व या दिखावे के तेवर नदारत हैं, यानी कि यहाँ पर अपनी प्रभुत्ता, यानी कि जिसको हम बोलते हैं ना कि हम चीजों का प्रदर्शन करते हैं, बहुत ही बड़े लोग हैं, प्रदर्शन करते हैं, ऐसी चीजें नदारत हैं, ऐसी चीजें यहाँ पर नहीं मिलती हैं। दूसरी सभ्यताओं में राजतंत्र या धर्मतंत्र की ताकत का प्रदर्शन करने वाले महल हैं। दूसरी जो सभ्यताएं मिली हैं वहां पे बड़े-बड़े महल मिले हैं, मगर यहाँ पे ऐसे नहीं मिले। उपासना स्थान, मूर्तियां और पिरामिड मिले हैं। ये जी जहाँ पे प्रभुत्ता दिखाई जाती है कि संपन्न सभ्यता, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। परंतु हड़प्पा संस्कृति में महल, मंदिर, समाधियां नहीं मिलती हैं, क्योंकि ना वहां समाधियां हैं, ना महल है, ना मंदिर है। वहां पे सिंपल तौर पे लोगों के रहने के लिए जगहें बनी हुई हैं, जो जो जरूरती चीजें हैं वही बनी है।
यहाँ के मूर्ति शिल्प व औजार भी छोटे हैं, मुकुट व नावें भी छोटी हैं। जो भी मुकुट, जैसे राजा महाराजा जो मुकुट पहनते हैं वो भी छोटे छोटे, बहुत प्रभुत्व के लिए बहुत बड़े बड़े हैवी हैवी मुकुट नहीं, बहुत छोटे छोटे मुकुट हैं। और नावें जो मिली हैं, नाव जो नदियों में जाने के लिए नावें होती हैं वो भी छोटी, क्योंकि राजा महाराज बड़ी नावें इस्तेमाल करेंगे ऐसा कुछ नहीं, छोटी छोटी नावें ही मिली हैं, कहीं पे भी बड़ी नाव नहीं मिली। शायद यह लो प्रोफाइल सभ्यता थी, मतलब ज्यादा हाईफाई सभ्यता ये नहीं थी। मोहनजोदाड़ो साधन व व्यवस्थाओं के अनुसार भी सबसे समृद्ध है, मतलब वहां पे जो साधन थी, संपन्नता थी, वो अभी तक सबसे समृद्ध सुविधाओं में मिली है वो। परंतु यहाँ आडंबर नहीं है, मतलब यहाँ दिखावा नहीं है सभ्यता में। दूसरे, यहाँ की लिपि को अभी तक पढ़ा नहीं जा सका, तो यहाँ पे जो लिखित रूप में जो चीजें मिली हैं उस लिपि को अभी तक डिकोड नहीं किया जा सका कि वो है क्या, कैसे पढ़ा जाए, ये अभी तक नहीं समझ में आया। अतः अनेक रहस्य अभी तक सामने नहीं आ पाए। सिंधु घाटी के लोग कला प्रिय थे। उनकी यह कला प्रियता वास्तुकला, धातु व पत्थर की मूर्तियों, मृदभांड व उन पर चित्रित मनुष्य, वनस्पति, पशु पक्षियों की छवियों और सुनिर्मित मुहरें उन पर उकेरी गई हैं। तो जो कुछ भी मिली है वहां पर बहुत ही अच्छी शिल्पकला भी हमको मिली है। आकृतियों, खिलौने सुघड़ अक्षरों से सिद्ध होती हैं, मतलब यहाँ पर जो चीजें मिली हैं ये बताती हैं कि ये बहुत ही डेवलप सभ्यता थी, सुशिक्षित थी, यहाँ पे शिक्षा थी, संपन्नता थी, मगर दिखावा बिल्कुल भी नहीं था। सिंधु घाटी सभ्यता की खूबी उसका सौंदर्य बोध है, जो राज पोषित या धर्म पोषित ना होकर समाज पोषित था। मतलब यहाँ पर जो चीजें मिली हैं ये बहुत ही सुंदर है। यहाँ पर ना धर्म से आधारित कोई चीज मिली है और ना ही राजाओं से आधारित कोई चीज मिली। यहाँ जो चीज भी मिली है वो जनता को खुश करते हुए चीजें मिली है कि मतलब जो प्रजा है वो खुश रहे, ये चीज में ध्यान रखा गया है। अजायब घर में तांबे व कांसे की सुइयां मिली हैं। काशीनाथ दीक्षित को सोने की तीन सुइयां मिली, तो वहां पर सुई मिली कि मतलब सिलाई का कार्य भी होता था, तांबे कांसे की मिली है और सोने की भी मिली है। शायद ये कशीदेकारी के काम आती रही हूँ। कशीदेकारी मतलब बुनाई के काम में आती हूँ, कढ़ाई बुनाई होती है ना, कढ़ाई करी जाती है तो उसमें काम आती हूँ। नरेश के बदन पर आकर्षक गुलकारी वाला दुशाला मिला है। और जो नरेश की जो मूर्ति मिली थी उस पर एक बहुत ही कशीदाकारी दुशाला मिला है, उसमें जो कशीदाकारी में वो चीज सामने उकर के आई है। आज छापे वाला कपड़ा अजरक सिंध की खास पहचान है। और आज समय क्या है, जो छपाई का काम होता है वो सिंध की प्रेजेंट टाइम में खासियत है।
यहाँ हाथी दांत व तांबे के सुए भी मिले हैं। सुए मतलब सुई छोटी छोटी होती है, सुए थोड़े लंबे होते हैं और मोटे होते हैं। तो वहां पे जो सुए मिले हैं वो हाथी दांत के भी मिले हैं, जो शायद दरियों को बनाने के काम में, जो दरी होती है ना मैट्रेस, उनको उनको सिलने के लिए मोटी मोटी सुए, सुए चाहिए होते हैं, तो शायद वो दरियां बनाई जाती होंगी, इसलिए वो मोटे मोटे सुए इस्तेमाल किए जाते थे। अब मोहनजोदड़ो में खुदाई बंद कर दी गई है क्योंकि सिंधु के पानी के रिसाव से क्षार और दलदल की समस्या पैदा हो गई। ज्यादा वहां खुदाई नहीं करी गई क्योंकि पास में नदी है। अब नदी ज्यादा खुदाई करने से क्या हुआ, वहां पे दलदली एरिया बनने लगा, वहां पे आके पानी भरने लगा, तो इसलिए उस सभ्यता वहां पर खुदाई अब बंद कर दी गई है, क्योंकि अगर ज्यादा खुदाई करी जाती तो वहां पर सिंधु का पानी, उसकी गाद, दलदल, मिट्टी सब कुछ आ जाता, इसलिए वहां पर खुदाई को बंद कर दिया गया है। अब इन खंडरों को बचाकर रखना ही बड़ी चुनौती है। अब जो खंडर इतने सुव्यवस्थित ढंग से जो बने हमारे सामने आए हैं, इनको सजो के रखना, क्योंकि ये हमारी सभ्यता की पहचान है, ये सबसे बड़ी चुनौती है। क्योंकि पारिस्थितिक जो भाई प्रकृति जो परिवर्तन करती है उनसे बचा के रखना मुश्किल है, क्योंकि उसके आसपास पूरा रेगिस्तान है, तो बचाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। हमेशा सफाई, मेंटेनेंस जो है बनाए रखना होता है। तो इस तरीके से इस पार्ट में हमने देखा कि मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा के बारे में जाना, जो हमारे अतीत के बारे में था कि हमारी सभ्यताएं पहले कितनी डेवलप थी, कितनी अच्छी सुनियोजित थी, ये हमने इस पार्ट के अंतर्गत देखा। इस पार्ट के अलावा भी और भी पार्ट हमने आपको बहुत से पढ़ाए हैं, बाकी सब्जेक्ट्स में भी होती हैं, तो आपको डाउट्स लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको कहीं पे भी डाउट है तो सिंपल आपको हमारी वेबसाइट magnetsbrain डॉट कॉम पे जाना है। वहाँ पर जाते ही आपके सामने आपके जितने भी क्लासेस हैं क्लास फर्स्ट टू ट्वेल्थ सब आपके सामने आ जाएंगे। तो जिस भी क्लास में है आप उसे क्लिक करिए, क्लिक करते ही आपके सामने उस क्लास के सारे सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। तो जिस भी सब्जेक्ट में आपको पढ़ना है, डाउट है, आपको बस इस वॉच नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो उस सब्जेक्ट में जितनी भी बुक्स पढ़ाई जा रही हैं, जितने भी चैप्टर्स हैं, सब आपके सामने आ जाएंगे। तो बस आपको जिस भी चैप्टर में डाउट है क्लिक करिए, उसके अंतर्गत जितने भी टॉपिक हैं सब आपके सामने होंगे। तो टॉपिक पे क्लिक करिए और अपना वीडियो देखिए, वीडियो देखिए और सारे डाउट्स को क्लियर कीजिए और अपनी स्टडी को बहुत ही आसान बनाइए। लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। Thank you for watching, bye bye.